Tableau के इस लेक्चर में मैं आपको सिखाऊंगा कि Data Types आप किस तरीके से देखते हैं tableau के अंदर। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। तुम सीख रहे हो ना? पक्की बात है? चलें स्टार्ट करते हैं। ये स्क्रीन पे आप देखेंगे सबसे पहले आपने जाना है codanics डॉट कॉम के ऊपर, यहाँ पे क्लिक करना है, आपके पास इस तरीके से वेबसाइट ओपन हो जाएगी। बुक्स पे जाना है, बुक्स यहाँ पे शो हो रही होंगी, A B C of statistics for data science, इस पे आपने क्लिक करना है, आपके पास इस तरीके से ये बुक आ जाएगी। इस बुक के अंदर सबसे पहला काम जो आपने करना है वो मेजरमेंट वाले चैप्टर के अंदर जाना है, लेफ्ट साइड के ऊपर, और यहाँ से आपने इस चैप्टर को एक दफ़ा रीड आउट करना है। रीज़न क्या है इसको रीड आउट करने की, क्योंकि डेटा के काफ़ी टाइप्स हैं जो अभी मैं नहीं बता सकता। बेसिक टाइप्स काफ़ी होती हैं जिसमें कैटेगोरिकल, फिर न्यूमेरिकल, फिर आपके पास चार लेवल्स ऑफ मेजरमेंट होते हैं जिसके अंदर nominal scale, ordinal scale, interval scale and ratio scale होता है। इसकी बेस पे आप डिफरेंट किस्म के डेटा कलेक्शन के मेथड्स को यूज़ करते हैं। फिर आपके पास डेटा होता है quantitative data and qualitative data. फिर डेटा की डिफरेंट और भी टाइप्स होती हैं, प्राइमरी डेटा, सेकेंडरी डेटा हो गया। इसके अलावा आपके पास होता है जी different types of other data जिसमें categorical, numerical, discrete, continuous and different किस्म की Data Types हैं। तो ये चैप्टर नंबर थ्री जो है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इस लेक्चर के आगे चलने के लिए। ले जनाब, हमने पिछले लेक्चर के अंदर टाइटैनिक का डेटा जो है उसे लोड किया था। टाइटैनिक का डेटा आप कैगल से भी उठा सकते हैं या कहीं से भी आप उठा सकते हैं। जैसे मैंने पिछले लेक्चर के अंदर आपको बताया था कि कैगल पे जाने के बाद Titanic machine learning from disaster, इसके ऊपर जाने के बाद ये ट्रेन की सी एस वी फाइल जो है इसको मैंने डाउनलोड किया। और इस टाइटैनिक का लिंक अगर आपके पास मौजूद नहीं है तो आप यहाँ से इसे देख सकते हैं। मैं आपको भी दिखाता हूँ, ये है जी इसका लिंक कैगल डॉट कॉम, यहाँ पे ये वाला लिंक है, इसको आप टाइप करेंगे तो आपके पास सी एस वी फाइल आ जाएगी जो मैंने लोड की है। ओके राइट, अब इस एक डेटा सेट को लोड करने के बाद हम जब tableau के अंदर इंपोर्ट करते हैं, जैसे मैंने पिछले लेक्चर के अंदर आपको बताया कि किस तरीके से इंपोर्ट किया जाता है, now you can see कि यहाँ पे आपके पास डिफरेंट किस्म का डेटा शो हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखें आपके पास आ रहा है हैशटैग। हैशटैग का मतलब होता है नंबर, हैशटैग यानी कि पाउंड साइन इसको बोला जाता है, या हैशटैग बोल दें, इसका मतलब होता है नंबर। और ये जो ए बी सी लिखी है इसका मतलब है कैटेगरी, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डेटा जो आप, जैसे आप इस हैशटैग पे क्लिक करेंगे जहाँ पे लिखा हुआ है कि आपके पास ये डेटा की टाइप्स है, टाइप ऑफ the data क्या है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये नंबर है, होल नंबर है कि डेसिमल। होल नंबर क्या होता है, ये बेसिकली इंटीजर को बोला जाता है, या आप इसको डिस्क्रीट नंबर बोल सकते हैं। अगर आप उस चैप्टर को पढ़ेंगे आपको समझ आ जाएगी। डेसिमल नंबर वो होता है जिसको हम क्या कहते हैं, कॉन्टिन्यूस नंबर। क्योंकि ये हमारे पास जो स्टार्ट है ये होल नंबर का है, तो इस वजह से हम इसको पैसेंजर आईडी को वो देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस लिखा हुआ है, तो ये एक होल नंबर है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो this is called string. String क्या होता है, जो ए बी सी की फॉर्मेट में लिखी हो। और क्योंकि ये डेटा का नाम है पी क्लास और यहाँ पे आ, नहीं सॉरी नेम, और नेम जो है आपको पता है ए बी सी के अंदर लिखा होता है, तो इस वजह से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास नेम के अंदर ये इस तरीके से ए बी सी है। और यही जो Data Types आपको लेफ्ट साइड पे नज़र आ रही थी, सेम हर एक डेटा के यहाँ पे ऊपर भी लगी हुई हैं। यहाँ पे आप क्लिक करें और यहाँ पे आप इसको चूज़ कर सकते हैं। आप इसकी डेटा टाइप को चेंज भी कर सकते हैं। तो जैसे हम पाइथन के अंदर बहुत तगोदो के बाद इसको चेंज करते हैं या डिफरेंट लैंग्वेजेस के अंदर, यहाँ पे सिर्फ आपने क्लिक करना है, उसकी डेटा टाइप चेंज हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल ये है सर्वाइव्ड नंबर है, इसको मैं होल नंबर से कंटिन्यूस में करूँगा तो ये डेसिमल पॉइंट्स में आ जाएगा। And same here A B C से मैं इसको न्यूमेरिक में करूँगा, then you will see कि हमारे पास नल वैल्यू हो जाएगी, because we can not convert that into numeric, we have to use that as A B C. इसके अलावा और भी Data Types हैं इसके अंदर। बुलियन यानी कि ट्रू फॉल्स जब होगा, हम देखते हैं कि हमारे पास यहाँ पे ट्रू फॉल्स कोई वैल्यू है कि नहीं, and we can not see any true false value, तो हमारे पास डेटा कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है, राइट। तो ये एक तरीकाकार है किसी भी एक डेटा सेट को देखने का। अब टाइटैनिक का डेटा कुछ यहाँ पे जो है वो थोड़ा सा इनकम्प्लीट है, राइट, because जो लोग टाइटैनिक के डेटा पे काम करते हैं उन्हें पता है कि ये डेटा पूरा नहीं है, इसके अंदर कुछ चीज़ मिसिंग है। अब हम क्या करेंगे, यहीं पे जाने के बाद मैं यहाँ पे इसका जो सी एस वी पे जाता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ Titanic data C S V GitHub. तो आप कहीं से भी नेट से भी लिख सकते हैं। ये मेरे पास गिटहब के अंदर ये टाइटैनिक की सी एस वी फाइल जो है ये पड़ी हुई है। मैं यहीं से इसे लोड करता हूँ। लोड करने के बाद ये टाइटैनिक सी एस वी आ गई। मैं डायरेक्टली यहीं से इसे पकड़ूंगा और यहाँ पे पेस्ट करके इसे रिप्लेस कर देता हूँ, just for the sake of completeness. इसको करने के बाद मैं यहाँ से न्यू डेटा सोर्स या रिफ्रेश डेटा सोर्स पे क्लिक करता हूँ, येस पे क्लिक करता हूँ, and then we have a whole bunch of data set in the same file. अब यहाँ पे आप डेटा पे क्लिक करने के बाद जैसे रिफ्रेश करेंगे तो पिछला डेटा जो है वो आप रिप्लेस भी कर सकते हैं और उसे मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो मैंने वही किया, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें कि हमारे पास पैसेंजर आईडी है, सर्वाइव्ड है, क्लास है, and there are many other data types as well. और यहाँ पे जो मेन Data Types हैं आप देख सकते हैं कि ए बी सी है या न्यूमेरिक है, ए बी सी है या न्यूमेरिक है, क्योंकि हमारे पास कोई भी जगह पे ट्रू एंड फॉल्स नहीं लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। So this is how you can actually look into the data set, और आप डेटा सेट के अंदर अच्छे तरीके से यहीं पे देख के इसकी सेंस लगा सकते हैं। अब ये हो गया जी डेटा सेट की टाइप, डेटा किस तरीके से होता है, न्यूमेरिकल एंड कैटेगोरिकल। अब हम अगली लेक्चर के अंदर देखेंगे कि किस तरीके से आप डेटा को किसी शीट में कन्वर्ट करते हैं, शीट्स क्या होती हैं इनसाइड आ tableau वर्कबुक या वर्कशीट। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, आपको tableau सिखा रहा हूँ, तुझे सीख रहे हो ना। See you in the next one.